नमस्ते, मैं डिंपल शर्मा। आज 14 मई 2019 दिन मंगलवार। आज हम आपसे बात करेंगे गाय की, पक्षी की, कुत्ते की, चींटियों की और मछली की। इनसे हमारे जीवन की समस्याएँ कैसे दूर हो सकती हैं। जीवन में हर समस्या का समाधान शास्त्रों में हमारे बताया गया है। एक उपाय तो ये है कि हम अपनी मेहनत से और स्वयं की समझदारी से इन समस्याओं को दूर करने का प्रयास करें और दूसरा उपाय है धार्मिक कार्य करें। हमें प्राप्त होने वाले सुख दुख हमारे कर्मों का ही प्रतिफल है। पुण्य कर्म किए जाएँ तो दुख का समय जल्द ही निकल जाता है। अब हम बात करेंगे आपके दैनिक राशिफल की, उसके बाद हम आपको बताएँगे कि किस तरीके से इन सब जानवरों की अगर सेवा करते हैं तो क्या-क्या फल आपको मिलते हैं और आप अपना जीवन कैसे सुखमय बना सकते हैं। अब हम बात करेंगे आपके दैनिक राशिफल की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे मेष राशि वालों की। मेष राशि वालों के लिए आज क्या है हमारे पास? मेष राशि वालों, आज आपको हो सकता है कि लोन लेना पड़ जाए, जिसकी वजह से आप परेशानी महसूस करोगे और आपको कार्य क्षेत्र में हो सकता है आपका डिमोशन होने की भी संभावना है। तो कोशिश यही करिए किसी से भी ज़्यादा आप घुले मिले नहीं, आज के दिन स्पेशली कुछ बोले नहीं, नहीं तो आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। अगर हम बात करें आपके पारिवारिक स्थितियों की, तो पारिवारिक स्थितियाँ आपकी बहुत बेहतर है और घर परिवार से आपको पूरा पूरा सपोर्ट मिलने की संभावनाएँ दिख रही है। कोशिश यही करिए कि अपनी सेहत में थोड़ा सुधार लाइए, इमोशनली थोड़ा बैलेंस्ड रहिए, तो आज का दिन आपका सामान्य निकल जाएगा। शुभ रंग आपके लिए क्रीम, भाग्य साथ देगा 65%। वृषभ राशि वाले देखें आपके लिए आज हमारे पास क्या है। वृषभ राशि वाले कोशिश यही करिए किसी के भी लड़ाई झगड़े में ना पड़े तो आपके लिए अच्छा है, नहीं तो आपका ही इन्वॉल्वमेंट उसमें हो जाएगा, वो आपको दिक्कत हो सकती है। पारिवारिक अगर स्थितियों की हम बात करें तो वहाँ पे भी आपको थोड़ा आज अनमना सा मन हो सकता है। और अगर हम बच्चों की बात करते हैं तो वहाँ पे आपको राहत मिलेगी। शाम होते होते आपकी समस्याओं का निराकरण भी निकल जाएगा। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य साथ देगा 55%। मिथुन राशि वाले देखें आज आपके लिए क्या है। मिथुन राशि वाले, बहुत समय से जो कार्य आपका अटका हुआ था आज वो पूर्ण रूप से होने की संभावनाएँ बनी हुई हैं, जिसकी वजह से आप काफ़ी हर्षोल्लास भी हो सकते हैं।
और अगर हम बात करें आपकी पारिवारिक स्थितियों की तो आपकी यात्राएँ होने संभावनाएँ दिख रही हैं और हो सकता है कि आपके जीवन में आज कुछ ऐसा घटित हो जिसकी वजह से आपको थोड़ा सा निराशा महसूस हो, लेकिन आज जो भी होगा ये फ्यूचर के लिए आपके लिए बहुत अच्छा साबित होगा। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य साथ देगा 65 परसेंट। अब हम बात करेंगे कर्क राशि वालों की। देखिए कर्क राशि वालों के लिए आज क्या है। कर्क राशि वालों, आज आपका पैसा आता हुआ नज़र आ रहा है। अगर किसी को आपने दिया हुआ है उधार तो आज आप उधारी आपकी वापस आ जाएगी। और अगर आप लोन भी लेना चाहते हैं खुद तो उसके लिए भी सेंशन होने की पूर्ण रूप से संभावनाएँ दिख रही है। लेडी लक आज आपका बहुत काम करने वाला है। परिवार में भी हर्षोल्लास बना रहेगा। मांगलिक कार्य की संभावनाएँ बनी हुई है। बच्चों को लेके थोड़ी समस्या आपको हो सकती है तो उस चीज़ को थोड़ा ध्यान में रखिए। ज़्यादा स्ट्रिक्ट होने की कोशिश ना करिए, नहीं तो आपको एडवर्स इफेक्ट भी भुगतने पड़ सकते हैं। शुभ रंग आपके लिए ब्राउन, भाग्य साथ देगा 55 परसेंट। सिंह राशि वाले देखें आज आपके लिए हमारे कार्ड्स क्या लेके आए हैं। सिंह राशि वाले, आज आप थोड़ा परेशानी में दिख रहे हैं, कहीं ना कहीं आप कुछ करना चाहते हैं मगर सेहत आपकी साथ नहीं दे रही है। आज धोखा मिलने की भी संभावना बन रही है, तो कोशिश ये करिए कि अपनी पर्सनल चीज़ें किसी के साथ शेयर ना करें तो आपके लिए बेहतर होगा। और हेल्थ चेकअप रेगुलर करवाएं, नहीं तो हेल्थ से रिलेटेड ज़्यादा समस्याएं आपको होने की संभावना है। शुभ रंग आपके लिए रस्ट, भाग्य साथ देगा 50 परसेंट। कन्या राशि वाले, जिन लोगों ने आज इंटरव्यू दिया है उनको जल्द ही गुड न्यूज़ मिलने की संभावनाएँ नज़र आ रही है। और जिन्होंने कार्य स्टार्ट किया है नया नया, उनका कार्य भी प्रगति में दिख रहा है। अगर हम बात करते हैं परिवार की, परिवार में कोई नया सदस्य ऐड ऑन होने वाला है, यहाँ तक कि आपकी जल यात्राएँ भी दिख रही हैं। परिवार में कुछ ना कुछ मांगलिक कार्य की योजनाएँ भी बन रही हैं। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य साथ देगा 75 परसेंट। तुला राशि वाले देखें आज आपके लिए क्या है। तुला राशि वाले, आज आपके कार्य बनते बनते बिगड़ भी सकते हैं, तो कोशिश ये करिए कि किसी से शेयर नहीं करें जब तक आपके कार्य पूर्ण नहीं होते हैं। जहाँ तक हम बात करें आपकी फिनेंस की, तो आज आपको फिनेंस की समस्या हो सकती है। अपने खर्चों पे काबू करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। घर परिवार में खुशी का माहौल रहेगा। यहाँ तक कि कोई रिश्तेदार आपसे आज मिलने आने की भी संभावना दिख रही है। शुभ रंग आपके लिए ब्लू, भाग्य साथ देगा 75 परसेंट। अगर हम बात करें वृश्चिक राशि वालों की, देखें उनके लिए आज क्या है।
वृश्चिक राशि वालों, आज आप कार्य में कुछ इनोवेशन करने की सोच रहे हैं। बिना प्लानिंग के कोई भी कार्य ना करें, नहीं तो दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। और अगर हम बात करते हैं आपकी पारिवारिक स्थितियाँ तो बहुत बेहतर नज़र आ रही है। कोई आपको ओवररूल करने की कोशिश भी कर सकता है, तो थोड़ा धैर्य बनाए रखें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। बच्चों संबंधी समस्या का आज निराकरण होने की पूरी पूरी उम्मीद नज़र आ रही है। जो बच्चे बाहर गए हुए हैं उनका घर वापसी लौटने की भी उम्मीद दिख रही है। शुभ रंग आपके लिए सफ़ेद, भाग्य साथ देगा 85 परसेंट। धनु राशि वाले देखें आज आपके लिए क्या है। धनु राशि वाले कार्य क्षेत्र में प्रगति नजर आ रही। जो भी नया कार्य आपने स्टार्ट किया है उसमें सफलता आपको ज़रूर मिलेगी। वक्त आपका बदलता हुआ नजर आ रहा है। जिन भी समस्याओं से अभी तक परेशानी हो रही थी, आप देखेंगे धीरे धीरे उनके रास्ते निकलते जा रहे हैं। अगर हम बात करें पैसे की, फिनेंस की, तो पैसा आता हुआ नजर आ रहा है। आज बच्चों संबंधी समस्याओं का भी निराकरण होने वाला है। सेहत आपकी बहुत बढ़िया रहेगी। शुभ रंग आपके लिए रस्ट, भाग्य साथ देगा 75 परसेंट। मकर राशि वाले देखें आज आपके लिए हमारे कार्ड्स क्या लेके आए हैं। मकर राशि वाले आज आपको कहीं ना कहीं बिजनेस को लेके समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, तो टेंशन ज़्यादा ना लीजिए, नहीं तो आपकी हेल्थ इफेक्ट हो सकती है। परिवार में आपको सामान्य सामंजस्य बनाने में थोड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। सेहत का ख्याल रखिए, आध्यात्म की ओर थोड़ा रुझान बढ़ाएँ तो आपकी समस्याओं का निराकरण हो सकता है। शुभ रंग आपके लिए पिस्ता, भाग्य साथ देगा 55 परसेंट। कुंभ राशि वाले देखें आज आपके लिए क्या है। कुंभ राशि वाले समय सीमा जो भी आपकी कार्य क्षेत्र की थी वो धीरे धीरे पूर्ण होती हुई नजर आ रही है और कार्य बहुत विस्तार से प्रगति रूप से हो रहा है। परिवार में मांगलिक कार्य होने की पूर्ण रूप से संभावना है। हस्बैंड वाइफ के बीच में अगर कोई गलतफहमी है तो वो भी आज दूर होती नजर आ रही है। बच्चों रिलेटेड आपकी समस्याओं का निराकरण होने वाला है और यहाँ तक कि उनके थ्रू कहीं ना कहीं आप किसी अचीवमेंट को भी प्राप्त कर सकते हैं। शुभ रंग आपके लिए क्रीम, भाग्य साथ देगा 55 परसेंट। मीन राशि वाले देखें आज आपके लिए क्या है। मीन राशि वाले कार्य क्षेत्र में बहुत अच्छा आपका वर्चस्व रहेगा। आपको कोई ऊँचा ओहदा भी मिलने की संभावनाएँ बनी हुई है। पारिवारिक स्थितियों में आपकी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। आपसी मनमुटाव नजर आ रहे हैं, तो कोशिश यही करिए कि आप थोड़ा शांति बना के रखिए। शाम होते होते आपको अगर हम बात करते हैं सामाजिक तौर पे आपके बच्चों की स्थितियों के, तो वो बहुत बेहतर नज़र आ रही है। शुभ रंग आपके लिए ऑरेंज, भाग्य साथ देगा 75 परसेंट। ये तो हो गए आपके दैनिक राशिफल। अब हम बात करेंगे कि जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आप गाय को अगर रोटी खिलाते हैं, चींटियों को खिलाते हैं, तो आपको क्या फ़ायदा हो सकता है।
यदि कोई व्यक्ति नियमित रूप से गाय को रोटी खिलाए तो उसके गुरु ग्रह दोष नष्ट हो जाते हैं। गाय को पूज्य और पवित्र माना जाता है, इसी वजह से इसकी सेवा करने वाले व्यक्ति को सभी सुख प्राप्त होते हैं। अगर आपको राहु की परेशानी हो तो पक्षियों को दाना डालने पर आर्थिक मामलों में लाभ प्राप्त होता है। व्यवसाय करने वाले लोगों को विशेष रूप से प्रतिदिन पक्षियों को दाना अवश्य डालना चाहिए। यदि कोई व्यक्ति दुश्मनों से परेशान है और केतु कमज़ोर हो और उसका भय हमेशा सताता रहता है तो कुत्तों को रोटी खिलाना आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। अगर आप इस तरीके से डेली करते हैं तो उन्हें दुश्मनों का भय नहीं सताएगा। कर्ज से परेशान अगर आप हैं तो चींटियों को शक्कर और आटा डालें। ऐसा करने पर कर्ज की समाप्ति जल्द ही हो जाएगी। जिन लोगों की पुरानी संपत्ति उनके हाथ से निकल गई है या कोई मूल्यवान वस्तु खो गई हो, जल तत्व कमज़ोर हो तो ऐसे लोग यदि प्रतिदिन मछली को आटे की गोलियां खिलाते हैं तो उन्हें लाभ प्राप्त होता है। मछलियों को आटे की गोलियां देने पर पुरानी संपत्ति पुनः प्राप्त होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। अगर आप इन पांचों को जो भी व्यक्ति खाना खिलाएगा उनके सभी दुख दर्द दूर हो जाते हैं और उनको अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। तो आपने देखा छोटे-छोटे कार्य करने से आप किस तरीके से आपकी समस्याओं से मुक्त हो सकते हैं। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना ख्याल रखिए। कल फिर इसी समय मुलाकात होगी। नमस्ते।